अब हम नेक्स्ट करने जा रहे हैं celiec disease, जिसका दूसरा नाम सीलिएक स्प्रू या ग्लूटेन सेंसिटिव एंटेरोपैथी भी है। ये हमारे पास एक इम्यून मीडिएटेड एंटेरोपैथी है that is triggered by ingestion of gluten containing foods. अब ग्लूटेन कौन-कौन से खाने में होता है? लाइक व्हीट, राई, बार्ले, ऐसे खाने जिनमें ग्लूटेन प्रेजेंट हो उनकी वजह से इम्यून रिएक्शन स्टिमुलेट होता है। और जब हम पैथोजेनेसिस पूरी डिटेल में पढ़ेंगे तो इससे आपको कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा। अब पैथोजेनेसिस की बात करें तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि ग्लूटेन होता क्या है। ग्लूटेन जो है ये हमारे पास मेजर स्टोरेज प्रोटीन है of wheat and other similar grains. जबकि एक और वर्ड आप सुनेंगे ग्लाइडिन। ग्लाइडिन क्या है? ये alcohol soluble fraction of gluten है, ग्लूटेन का ही एक पार्ट है ग्लाइडिन। अब ग्लूटेन के अगेंस्ट जब इंटेस्टाइनल इम्यून रिएक्शन होता है तब डिजीज़ होती है celiec disease. क्या? Intestinal immune reaction to gluten हमें मिलता है इन this celiac disease. अच्छा, अभी तक मैंने आपको ये बताया कि ये इम्यून रिएक्शन है। अब ये इम्यून रिएक्शन कैसे हो रहा होता है वो पूरी इसकी पाथवे को समझते हैं। Now what is this? This is gluten. ये ग्लूटेन हमारे पास डाइजेस्ट हो रही होती है by luminal and brush border enzymes. ठीक है, ये ब्रश बॉर्डर और ल्यूमिनल एंजाइम्स इस ग्लूटेन को डाइजेस्ट करते हैं। अब हमने ग्लूटेन का एक पार्ट लिया, this is ग्लाइडिन, जैसे कि मैंने आपको पीछे बताया था that is alcohol soluble fraction of the gluten. ये ग्लाइटिन लिया, ये ग्लाइडिन क्या है? 33 अमाइनो एसिड ग्लाइडिन पेप्टाइड। इसने पूरा क्रॉस किया इस ब्रश बॉर्डर को, एंटर हो गई इनटू द ल्यूमन। अब क्या है, यहाँ पर ये प्रेजेंट है टिश्यू ट्रांसग्लूटामाइनेज, टिश्यू ट्रांसग्लूटामाइनेज। ये ग्लाइडिन को कन्वर्ट करवा देगा into this one that is deaminated डीअमाइनेटेड ग्लाइडिन। अब क्या हुआ, ग्लूटेन था, ग्लूटेन का हमने पार्ट लिया ग्लाइडिन, ग्लाइडिन को डिस्ट्रॉय किया टिश्यू ट्रांसग्लूटामाइनेज ने इनटू डीअमाइनेटेड ग्लाइडिन। अब ये डीअमाइनेटेड ग्लाइडिन, ये डीअमाइनेटेड ग्लाइडिन जाता है to the antigen presenting cell. Antigen presenting cell के ये एच एल ए के दो एलील से बाइंड करता है, D Q two and D Q eight allele. क्योंकि जो celiec disease के जितने भी पेशेंट्स होते हैं वो कैरी ही यही class two H L A antigens के D Q two and D Q eight allele को कर रहे होते हैं। अब एंटीजन प्रेजेंटिंग सेल्स इस ग्लाइडिन, डीअमाइनेटेड ग्लाइडिन को प्रेजेंट करते हैं टू द टी सेल्स। अब ये टी सेल्स कौन से होते हैं, ये एक्टिवेट करेंगे to the C D four positive T cells. अब यहाँ पे हमारे पास C D four positive T cells activate हो गए, जिन्होंने क्या किया, प्रोड्यूस किया साइटोकाइंस को that cause tissue damage. ठीक है, अच्छा अब C D four cells T cells तो एक्टिवेट हो गए, इसके साथ साथ टी सेल एक और चीज़ प्रोड्यूस करेंगे, इंटरफेरॉन गामा। इंटरफेरॉन गामा भी क्या करेगा, टिश्यू डैमेज करेगा। फिर यही टी सेल्स एक्टिवेट कर देंगे बी सेल्स को। अब बी सेल्स क्या करेंगे, ये करेंगे प्रोडक्शन ऑफ एंटीबॉडीज, ये एंटीबॉडीज की प्रोडक्शन करेंगे। अब कौन-कौन सी एंटीबॉडी, तीनों के नाम आपको याद रहने चाहिए। नंबर वन is anti gliadin, क्योंकि ये एंटीबॉडीज ही डायग्नोस्टिक फीचर में हमारे पास हेल्प करते हैं। Anti gliadin, anti endomysium and anti transglutaminase, transglutaminase gliadin, ये तीन एंटीबॉडीज प्रोड्यूस्ड होंगी बाय द बी सेल्स। अब ये तो पाथवे चल रहा था, इसके अलावा एक और चीज़ ये होती है कि ये डीअमाइनेटेड ग्लाइडिन क्या करते हैं, ये कहते हैं या एक्टिवेट करते हैं एपिथेलियम को, एपिथेलियल सेल्स को इंड्यूस करते हैं कि वो प्रोड्यूस करें इंटरल्यूकिन 15। सही है, ये ग्लाइडिन डीअमाइनेटेड ग्लाइडिन ने क्या किया, एपिथेलियल सेल्स को इंड्यूस किया और उनसे प्रोड्यूस करवाया इंटरल्यूकिन 15। अब ये इंटरल्यूकिन 15 क्या करता है, ये इन रिजल्ट एक्टिवेशन करवाता है ऑफ Activation of C D eight positive T cells. अब यहाँ से एंटीजन प्रेजेंटिंग सेल्स ने किसको करवाया था? फोर को, और जबकि इंटरल्यूकिन 15 ने किसको करवाया? एट को। तो ये C D eight positive T cells को एक्टिवेट करवाएगा जो कि हमारे पास एपिथेलियल डैमेज करेंगे। ठीक है, ये इसका पूरा पैथोजेनेसिस पाथवे था। इसके अलावा ये है कि हमारे पास जो celiec disease है that is associated with Sjogren syndrome. ये मैं आपको पहले भी बता चुकी हूँ। क्या होता है कि इसमें हमारे पास एंटीबॉडीज़ प्रोड्यूस होती हैं, जहाँ पे कोई भी सिक्रीशन प्रोड्यूसिंग होता है, जैसे सलाइवा है तो वो ड्राई माउथ कॉज करवा देता है, टीयर्स है तो उसकी इनहिबिशन करके क्या करेगा कि ड्राई आईज हो जाएंगी। तो जॉग्रन सिंड्रोम एक ऑटो इम्यून डिजीज़ है ये। सेकेंड टाइप वन डायबिटीज़, ये भी हमारे पास ऑटो इम्यून है। एंड थायराइडाइटिस, ये क्यों ऑटो इम्यून डिजीजेस के साथ एसोसिएट कर रहा है? क्योंकि ये खुद भी एक इम्यून मीडिएटेड एंटेरोपैथी है। ठीक है, अब बात करते हैं इसकी मॉर्फोलॉजी की। तो इसमें हमें क्या मिलेगा कि जब बायोप्सी करवाई जाएगी of second part of duodenum plus jejunum का प्रॉक्सिमल पार्ट, तो उसमें हायर कंसंट्रेशन ऑफ ग्लूटेन मिलेगी, क्योंकि ये डाइजेस्ट हो नहीं रहा होगा तो हायर कंसंट्रेशन ऑफ ग्लूटेन मिलेगी। सेकेंडली यहाँ पर हमारे पास क्या मिल रहा होगा? Increased intra epithelial C D eight positive T cells जो कि यहाँ पे एक्टिवेट हो रहे थे, उनका हाई लेवल मिलेगा। Next is intra epithelial lymphocytes, जो इसमें क्रिप्ट्स होंगे उनकी हाइपरप्लेजिया हो रहा होगा। जबकि विलस की बात करें तो that is atrophied, और इसमें क्या हो रहा होगा? Loss of mucosal and brush border area. Histologically बात करें तो increase number of plasma cells, mast cells and eosinophils मिलेंगे इन लैमिना प्रॉप्रिया।
अब क्लिनिकल फीचर्स की बात करें तो हमने इसको डिवाइड किया इंटू चिल्ड्रन एंड एडल्ट्स, दोनों में अलग अलग क्योंकि मिल रहे थे। जो चिल्ड्रन है उनमें क्लासिकल और नॉन क्लासिकल को लेकर चलते हैं। क्लासिकली उनमें इरिटेबिलिटी मिलेगी, एब्डोमेन डिस्टेंशन मिलेगी, anorexia, diarrhoea and weight loss. And non classical symptoms में abdominal pain, nausea, vomiting, bloating, constipation. इसके साथ साथ इसमें और मिल रहा होता है pruritus, blistery skin lesion, dermatitis. अब बात करते हैं एडल्ट्स की, तो सबसे पहले तो एक मैं ये बात बता दूं आपको कि एक होती है silent celiac disease. Silent celiac disease क्या होती है कि on serotype it is positive, positive serological test positive है और साथ में इसमें विलस एट्रोफी भी प्रेजेंट है, बट it is asymptomatic. अब एडल्ट्स में जो साइंस एंड सिम्टम्स मिलते हैं that is anaemia due to iron and B twelve deficiency, ज़्यादा हो रहा होता है in women, diarrhoea, bloating and fatigue. Diagnostic features की बात की जाए तो इसमें नॉन इन्वेजिव सीरोलॉजिकल टेस्ट भी किए किए जाते हैं और मोस्ट सेंसिटिव टेस्ट में हमारे पास आ जाता है कि हम एंटीबॉडीज़ की डिटेक्शन करवाएं, जो कि है हमारे पास सीरोलॉजिकल टेस्ट भी एंटीबॉडी डिटेक्शन के लिए होते हैं, जिसमें हमारे पास है ए जी ए मिलेगा for anti trans glutaminase, I G A again for anti endomysial antibodies और आई जी ए और आई जी जी दोनों मिलती हैं फॉर एंटी डीअमाइनेटेड ग्लाइडिन।
ये तीन एंटीबॉडीज़ मिल रही होती हैं इनके लिए। अब नेक्स्ट बात करते हैं इसकी मैनेजमेंट की। Management include gluten free diet, क्योंकि वही कॉम्प्लिकेशन कॉज करवा रहे वो नहीं होगा तो ये भी हमारे पास नहीं होगी। और रिस्क की बात करें तो इंक्रीज्ड रिस्क ऑफ मैलिग्नेंसी हो जाता है। अब मैलिग्नेंसी में भी दो कौन कौन सी, enteropathy associated T cell lymphoma and small intestinal adenocarcinoma. यहाँ तक हमने celiec disease कंप्लीट कर लिया।